दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों आपकी प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका GOV News में। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है, दोस्तों कमेंट करके जरूर से बताएं अब की बार किसकी सरकार, मोदी या राहुल की। जी हां दोस्तों, सरकार उसी की होनी चाहिए जो देश और देश के 130 करोड़ जनता के हित के लिए काम करे। जी हां दोस्तों, जरूर से बताएं अब की बार किसकी सरकार। दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों अगर आपके घर बिटिया है तो आपको यह खाता खोल लेना होगा, सरकार देगी आपको 70 लाख रुपए। जी हां दोस्तों, बेटी के भविष्य को लेकर के हर माता पिता को चिंता रहती है। बेटियों की अच्छी शिक्षा और क्या फैसिलिटी मिले इस बात का ख्याल सरकार भी रखती है। बेटियों को लेकर के कई तरह की योजनाएं चलाई जाती है जिसके बारे में काफी कम लोगों को जानकारी होती है। सरकार की बेटियों के खास योजना के बारे में सबसे चर्चित है सुकन्या समृद्धि योजना। जी हाँ दोस्तों, इसके अंतर्गत अगर आपकी बेटी 10 या उससे कम उम्र की है तो आपको पोस्ट ऑफिस में जाकर के उसके नाम का खाता खुलवा सकते हैं। यह खाता उस वक्त खुलवाएंगे जब आपका फाइनेंशियल सपोर्ट देगा, जब आपकी बेटी 21 साल की हो जाएगी। जी हाँ दोस्तों, इस पैसे को आप अपनी आगे की पढ़ाई या अन्य किसी दूसरे काम में खर्च कर सकते हैं। अब चाहे तो अपनी बेटी के भविष्य के लिए आगे फिक्स भी कर सकते हैं। सुकन्या योजना लेने के लिए आप अपने नज़दीकी पोस्ट ऑफिस जाएं और वहां से सुकन्या समृद्धि योजना का फॉर्म भर सकते हैं। अगर समय नहीं है तो आप इंटरनेट से या इंडियन पोस्ट के वेबसाइट पर भी जाकर के इसका डाउनलोड कर सकते हैं। बेटी की फोटोग्राफ लगाकर फॉर्म भरकर उसे पोस्ट ऑफिस में जमा कर दीजिए। फॉर्म भरे और सही सही तरीके से हस्ताक्षर करें। जी हाँ दोस्तों, अपनी आईडी और एड्रेस प्रूफ की फो, फोटोकॉपी भी लगाए। अगर आधार कार्ड है तो उसको भी संलग्न करें।
आप
सुकन्या समृद्धि योजना खातों को बैंक में भी खोल सकते हैं। कोई भी व्यक्ति अपनी 10 साल की बेटियों के नाम पर इस अकाउंट खोल सकता है। इस अकाउंट का शर्त यह है कि इसमें निवेश 14 साल तक ही किया जा सकता है। ऐसे में अगर कोई अपनी एक साल की बेटी के नाम पर खाता खोलता है तो वह बेटी के 15 साल तक की उम्र तक निवेश कर सकता है। जी हाँ दोस्तों, ऐसे में 15 साल से लेकर के 21 साल तक के बीच में इस अकाउंट के बिना निवेश किए ही ब्याज पाया जा सकता है। इस खाते में अधिकतम डेढ़ लाख रुपए एक वित्तीय साल में जमा कराया जाता है। 14 साल तक डेढ़ लाख रुपए सालाना कर निवेश कर पंद्रहवें साल हो जाएगा तो आपको 40 लाख रुपए मिलेंगे। इसके बाद 40 लाख अगर आप न निकालें और वो 21 साल में निकालें तो यह करीबन चौंसठ लाख हो जाता है। इस योजना के अंतर्गत आप सालाना पाँच सौ रुपये अधिकतम डेढ़ साल तक जमा कर सकते हैं। साल में जितनी बार चाहे पैसा जमा कर सकते हैं। यह योजना पीपीएफ योजना के समान है, बल्कि यूं कहिए कि पीपीएफ की तुलना में सबसे ज्यादा ब्याज मिलता है। अगर आप किसी साल पैसा जमा करना भूल जाते हैं तो आपको पचास रुपए सालाना पेनाल्टी भरनी होगी। बेटी के 18 साल की उम्र पूरी हो जाने पर उसमें से 50 प्रतिशत धन आप निकाल हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, पाकिस्तान ने बॉर्डर पर टैंक रडार लगा रखा था और हम बजरंग बली की जय करके ऊपर से चले आए। जी हाँ दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जनता के सवालों का जवाब देते हुए जब उनसे पूछा गया एयर स्ट्राइक से जुड़े सवालों के बारे में जब पूछा गया तो उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान ने बॉर्डर पर सारे टैंक लगा रखे थे, रडार भी लगा रखा था और हम बजरंग बली की जय करके ऊपर से चले आए। जी हाँ दोस्तों, प्रधानमंत्री ने कहा उनको लगता था कि मोदी ने सर्जिकल स्ट्राइक किया तो इस बार वो और कुछ ऐसा करेगा। उन्होंने बॉर्डर पर सब तामझाम खड़ा कर दिया। अफगानिस्तान ने बॉर्डर से भी लगाकर यहां रख दिया, यहां तक कि बलूचिस्तान ने बॉर्डर भी लगाकर यहां रख दिया, सारे टैंक लगा दिए, रडार लगा दिए और हम बजरंग बली की जय करके ऊपर से चले आए। जी हाँ दोस्तों, प्रधानमंत्री से पूछा गया कि उन, हमारे विंग कमांडर अभिनंदन को उन्होंने कैसे छुड़वाया, तो उन्होंने कहा कि वो एक रात थी और उस रात को आप राजी रहने दें। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि कांग्रेस सोच रही थी कि अभिनंदन चार से पांच वर्ष नहीं लौटेंगे। जी हाँ दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी ने कांग्रेस पर सीधा निशाना साधते हुए कहा है कि जब पुलवामा हमला हुआ तो कांग्रेस पूछने लगी कि आतंकवाद से लड़ने के लिए मैं क्या कर रहा हूं। जब आखिरकार कुछ किया तो उन्होंने उस कदम पर भी सवाल उठाए, उन्हें धैर्य रखना चाहिए। आगे उन्होंने कहा कि जब हमने एफ सिक्सटीन मारा और हमारे पायलट अभिनंदन उन्हें पकड़ लिया तो वे फिर खुश हो गए। उन्हें अपने कार्यक्रम के अनुभव से सीखना चाहिए था, लेकिन उन्होंने सोचा कि विंग कमांडर अभिनंदन चार से पांच वर्ष नहीं लौटेंगे, लेकिन शाम तक हालात बदल गए। उनकी समस्या यह है कि वे पिछली सरकार जिसका नेतृत्व उनके कांग्रेस पार्टी द्वारा किया गया था, उसकी समझ और मापदंड के आधार पर मेरी सरकार का विश्लेषण करते हैं और इसीलिए उनके सभी विश्लेषण गलत साबित होते हैं। हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, थप्पड़ मार जैसे फैशन ही चल पड़ा है। केजरीवाल से लेकर के शरद पवार जैसे नेता खा चुके हैं थप्पड़ और केजरीवाल का थप्पड़ हुआ फेमस। जी हाँ दोस्तों, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को रोड शो के दौरान एक व्यक्ति ने थप्पड़ मारा। केजरीवाल नई दिल्ली लोकसभा एरिया के मोतीनगर विधानसभा से एक रोड शो कर रहे थे। इस रोड शो के दौरान एक शख्स अचानक केजरीवाल की गाड़ी पर चढ़ गया और फिर थप्पड़ मारा। आपको बता दें कि मंच पर और रैली में नेताओं के थप्पड़ मारने की घटनाएं नहीं है। नेताओं को थप्पड़ मारे जाने का सिलसिला पुराना है। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल से लेकर के प्रशांत भूषण और शरद पवार जैसे राजनीतिज्ञ भी थप्पड़ का कांड का शिकार हो चुके हैं। इस मामले में दिल्ली के अरविंद केजरीवाल की किस्मत सबसे खराब रही है। उन्होंने एक ऑटो चालक भी थप्पड़ उन्हें मार दिया। इतना ही नहीं, केजरीवाल को दो बार जूते भी पड़ चुके हैं और उन पर स्याही भी फेंकी जा चुकी है। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, दुश्मन अगर गोली चलाएगा तो मोदी भी गोली चलाएगा, प्रधानमंत्री मोदी का कहना है। बिहार के वाल्मीकि नगर लोकसभा क्षेत्र से रामनगर में प्रधानमंत्री मोदी ने चुनावी सभा को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी और महागठबंधन पर सीधा निशाना साधा और उन्होंने कहा कि आपने जो मजबूत सरकार बनाई है उससे स्पष्ट संदेश दुनिया को दिया है कि अब भारत चुप नहीं बैठेगा।
हम पर जो बुरी नजर डालेगा उस पर उतनी ही सख्ती से वार किया जाएगा। आतंकी हो या फिर आतंकवाद के मददगार, घर में घुसकर मारा जाएगा। वो अगर गोली चलाएंगे तो मोदी भी गोली चलाएगा।
यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी के बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंचती रहे।
जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है जम्मू कश्मीर से। अनंतनाग में बीजेपी नेता की हत्या, तीन आतंकवादियों ने घर में घुसकर के ली जान। जी हाँ दोस्तों, जम्मू कश्मीर के अनंतनाग में बीजेपी नेता गुल मोहम्मद मीर के आतंकवादियों ने गोली मारकर के हत्या कर दी है। गुल मोहम्मद मीर अनंतनाग जिले के बीजेपी के अध्यक्ष थे। सुरक्षा बलों ने घेराबंदी कर ली है। साठ साल के गुल मोहम्मद मीर को पांच गोलियां लगी है, जिसमें से तीन गोलियां उनके सीने पर और दो गोलियां पेट में मारी गई है। एक पुलिस अधिकारी ने जानकारी दी है कि गोली लगने के बाद गुल मोहम्मद मीर को अस्पताल में ले जाया गया, जहां डॉक्टरों ने उन्हें मृत घोषित कर दिया गया। जानकारी के मुताबिक बता दें कि गुल मोहम्मद मीर विधानसभा चुनाव से लड़ रहे थे और कहा जा रहा था कि तीन आतंकवादियों ने घर में घुसकर के उनकी जान ली है। नेशनल कॉन्फ्रेंस के नेता और जम्मू कश्मीर के पूर्व सीएम उमर अब्दुल्ला ने इस घटना की निंदा की और उन्होंने ट्वीट करके कहा है कि दक्षिण कश्मीर के बीजेपी के पदाधिकारी गुल मोहम्मद मीर की नौगाम में गोली मारकर के हत्या कर दी गई है। मैं हिंसा के इस मृत कार्य की निंदा करता हूं और दिवंगत की आत्मा के लिए प्रार्थना करता हूं। हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, छह मई को पांचवें चरण का मतदान, दांव पर लगी है इन दिग्गजों की किस्मत। जी हाँ दोस्तों, लोकसभा चुनाव के पांचवें चरण के मतदान के लिए सात राज्यों की इक्यावन सीटों पर प्रचार खत्म हो गया है। आपको बता दें कि पांचवें चरण के मतदान के लिए सोमवार को उत्तर प्रदेश की चौदह, राजस्थान की बारह, पश्चिम बंगाल और मध्य प्रदेश की सात, बिहार की पांच, झारखंड की चार और जम्मू कश्मीर की दो सीटों पर मतदान होगा। इस चरण में केंद्रीय मंत्री राजनाथ सिंह, राज्यवर्धन सिंह राठौर, स्मृति ईरानी, जयंत सिन्हा, अर्जुन राम मेघवाल और कांग्रेस के बड़े नेता राहुल गांधी और सोनिया गांधी की किस्मत का फैसला होने वाला है। पांचवें चरण के चुनाव के प्रचार के लिए प्रधानमंत्री मोदी ने कई रैलियां की हैं। इसके साथ ही बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह, कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी और केंद्रीय मंत्रियों ने भी अपनी सीट के उम्मीदवारों के लिए प्रचार किया है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है कंप्यूटर बाबा का प्रधानमंत्री मोदी पर हमला, कहा अब की बार राम राम कहकर बदल देंगे चौकीदार। जी हां दोस्तों, कंप्यूटर बाबा ने एक बार फिर से प्रधानमंत्री मोदी और मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के खिलाफ मोर्चा खोला है। उन्होंने कहा है कि अब की बार राम राम कहकर बदल कर देंगे चौकीदार। बाबा ने कहा है कि चुनाव में प्रधानमंत्री मोदी की जनता सबक सिखाएगी। कंप्यूटर बाबा ने राजधानी भोपाल में पत्रकारों से बातचीत करते हुए कहा कि पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान अपने कार्यकाल में मां नर्मदा को छलनी कर दिए थे। उन्होंने कहा कि शिवराज सिंह के कार्यकाल के दौरान नर्मदा में अवैध उत्खनन और नर्मदा किनारे किए गए वृक्षारोपण मामले के वे लोकसभा चुनाव के बाद जांच बाबा ने कहा है कि भाजपा के पास कोई चेहरा नहीं था, उन्होंने प्रज्ञा ठाकुर को प्रत्याशी बनाया। उन्होंने कहा है कि शिवराज सिंह चौहान को प्रत्याशी बनाते तो कुछ मामला अलग होता। उन्होंने कहा है कि मोदी सरकार ने 130 करोड़ जनता को वादे किए थे वो पूरा नहीं किया। सरकार द्वारा लगाई गई जीएसटी कर पूरा व्यापार को चौपट कर दिया। गरीब के खाते में पंद्रह लाख रुपया नहीं गया, कालाधन देश से नहीं लौटा सका। मोदी सरकार अब नहीं आएंगे और नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री नहीं बनेंगे। उन्होंने मोदी सरकार को नारा दिया, राम राम कहकर बदल रखेंगे चौकीदार। कंप्यूटर बाबा ने कहा है कि मध्य प्रदेश में तेरह अखाड़ों के करीबन सात हजार साधु संत राजधानी में सात से लेकर के नौ मई के बीच रुख करेंगे।
सात मई को हजारों साधु संत धुनी रमाएंगे। साधु संत दिग्विजय सिंह की जीत के लिए अनुष्ठान करेंगे। तेरह अखाड़ों में पांच हजार से ज्यादा साधु संत भोपाल में तीन दिन के लिए डेरा डालेंगे। उन्होंने कहा है कि साधु संत अनुष्ठान के लिए बाद आठ मई को सुबह दस बजे से लेकर के बारह बजे यानी दो घंटे रोड शो कर भोपाल की जनता में से कांग्रेस पक्ष के मतदान की अपील करेंगे।